डॉक्यूमेंट्स का एक फोल्डर लें स्ट्रॉर और स्क्यूवर्स का इस्तिमाल करे बोट को फ्रेम और लेक्स भी मिल गई बार को फोम पेपर से कवर करे स्टांड मिल गया बोट पर सारे फॉर्मूले लिखे है ये डेवलप्मेंट्स क्या है? प्रोफेसर आपने मुझे टेस्ट यूब दिये थे रिसर्च की चीज़े हैं हाँ रुको मेरे नए माद बोट को देखो इसमें परफेक्टली सब कुछ लिख सकते हैं वैसे मैंने नए फॉर्मले की खोच की है बदाई हो पर इन टेस्ट यूब का क्या करना है? मिक्षर से अजीब सी चीज़ें हुई साइन्टिस्ट मॉन्स्टर में बदल गए खेर ये कब तक तयार होगा? अजीब है और क्या हुआ है? क्या पता असे मेरा फॉर्मला ना पसंद आया हो कोई भी मेरी तारीब नहीं करता एक प्लास्टिक कवर ले कैप से जोड़े ट्राइपॉड को असेंबल करे सॉस के पैकेज को कलर करे लाम्प क्रिस्टल्स को फिक्स करे हमेशा की तरह अपरेटिंग रूम बिजी रहता है साफधाइनी से स्ट्रेचर को यहां रखो बीवी का जन्म होने वाला है डॉक्टर जल्दी करो शांत हो जाओ मामी आप सुरक्षित हातों में है मझे बहुत घबराट हो रही है सब ठीक हो जाएगा यह आशा करती हूँ ठीक है शरू करते हैं स्क्रीन के पीछे से ना देखे आह वो क्या है ठीक है मैं जा रही हूँ जी वेंस्टे की छोटी कॉपी ने ही जन लिया है ओ कितनी प्यारी है उसे देखकर सभी बहुत खुश हुए है लाली लो के पास स्टार ओफर्म के ब्लॉक्स है इससे एक रिसेप्शन डेस्ट बनाते है वाइड कार्ट बोर्ट को टेबल टॉप में बदले बीच का पार चुन ले काउंटर टॉप को नील पॉलिश से कवर करे ये ब्राण न्यू रिसेप्शन विसिटर्स का भरोसा जीत लेगी मैं आपको एक अनुखा रिसेप्शन डेस्क दिखाता हूँ परफेक्ली स्मूध सार फेस है बढ़िया क्वालिटी का ब्राइट डिजाइन है ये लिमिटर डिडीशन है तो आप ही ओडर करें ये सपना सच होने जैसा है बहुत फेंसी है ओ, मैं इसे हमारे हॉलवे में अभी से इमाजिन कर रहा हूँ बहुत ही कमफर्टेबल और स्मूध है और डिजाइन तो एकदम परफेक्ट क्लिनिक के ओनर खुद को इसे खरीदने से रोक नहीं पाए जैसा मैंने कहा था आप इससे बिल्कुल निराज नहीं होंगे शक्रिया बार टूट कर स्क्यूवर बन गया चलिए फ्रेम को असेंबल करते हैं स्क्रीन को सिल्वर टून करे इससे हो जाएगा बढ़िया एक धगी हुई स्क्रीन पेशन को तांका जागी वाले लोगों से छुपा कर रखेंगे डॉक्टर विजिटर्स का इंतिजार कर रहे है डॉक्टर डॉक्टर उनने मुझे यहां दिखाने के लिए भीजा है बढ़िया स्क्रीन के पीछे जाओ और कफड़े उतारो आम पर मैं क्या उतारूँ मैं एक स्नू मैन हूँ शाद ये बोटाई सब तयार है तो तो तुम्हारे मेडिकल रिकॉर्ड्स देखते है सास लो अब रोक के रखो सब खीक है मुझे कोई दिक्कत परिशानी नहीं लगी पर मैं बहुत ठंडा हूँ खेर इससे समझ आता है तुम स्नू से बने हो क्या ऐसा मत कर हो ओ ये पेशन्स भी ना पैकेज के अंदर क्या है देखते हैं प्लास्टिक ट्रेट इससे रख लेते हैं कार्ड़ोर इंसर्ट को लगाएं इन्हें सेक्शन्स में डिवाइड करें सालड को ले आउट करें ये ट्रेट सारी हेल्दी हाने से भरी है जो भी हेल्दी डाइट के लिए जरूरी है एक लड़की वाड में रिकावर हो रही है मुझे बाथरूम जाना है अभी आ जाओंगी क्लीनिंग, स्केडियूल, क्लीनिंग रूम को साफ रखना चाहिए फूलों में पानी दे खेर, बस यही मैं बहुत ठक गई हूँ थोड़ी देर सो जाती हूँ खाने का समय है, और जाओ ओ, बेट पर ब्रेकफास्ट तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया तुम कौन हो? और तुम मेरे वार्ट में क्या कर रही हो? बहुत यह जीब सिचुएशन है उप्स, मैं यहां नहीं हूँ तुम्हें धोगा हुआ है मैं बस जा रही हूँ, मुझे काम है ऐसा होता है एक फोल्डर ले प्रिंटेट पिक्चर्स का इस्तिमाल करें टाबलेट पर लगाए अब हमें एक बाइंडर क्लिप आर्ट करनी है इससे मेडिकल रिकॉर्ड्स रखने में आसानी होती है आज क्लिनिक में हॉस्पिटल राउंड होगा पेशन्स का टेस्ट होना जरूरी है तो मिस मिनी माउस कैसा लग रहा है चलिए टेंपरेशर देखते हैं साचुरेशन चेक करते हैं तो रिजल्ट कैसे है इंडिकेटर नॉर्मल है तुम बहुती जल ठीक हो जाओगी चेक आउट के लिए काड यहीं रख जाती हो जल्दी स्वस्थ हो जाना शुक्रिया बाई एलसा और जात का रूम पास ही है हेलो क्या प्लान है आज तुमने इम्म्यूनिटी बूस्ट के लिए वैक्सीन लगवाई है डरने की कोई बात नहीं है मैं तुम्हारे साथ मुहानी बस एक शौर्ट एलसा को कुछ पता ही नहीं चला डॉक्टर ने नोट्स ले लिए जल्दी ठीक हो जाओ मुझे अब जाना है तो हमारी लास्ट पेशन मिस नीटरी मेरे पास तुम्हार लिए अच्छी नियूज है रिश्तेदार उसके डिस्चार्ज पर उसे बदाई देने आये है नीटरी वापिस आ गई वोहू वो सब जल्दी ही चले गई ऐसा कैसे करते हैं लोग मैंने उन्हें अभी कार्ट भी नहीं दिया ओ टूटा हिस्सा प्लास्टिक के कोनो को ट्रिम करे ट्यूब में इस वर्क पीस को डाले ट्यूब को छोटा काटे उसे रेड लीकविट से भरे कॉलम में डाले डिवीजन्स बनाए तुम भी अच्छी हो रही हो टेंप्रेचर चेक करें इंडिकेटर्स भी नॉर्मल है मैं आप भी वापिस आती हूँ बाट खिड़की से जहांक रहा है मैं चुपके से हॉस्पिटल में घुसकर सब को डरा कर भगा दूँगा बूँ यहां क्या हो रहा है जल्दी खिड के बंद करो सब बाट ने किया है इसमें मुझे कोई हैरानी नहीं है ब्रावो तुमने सब ठीक कर दिया यही तो मेरा काम है एक पॉलिस्ट्रीन फोम का टुकड़ा ले फोम बीन स्कैन को काट ले डिस्प्ले लगाए काडियोग्राम स्टिक बाहर लगाए कनेक्टर्स के लिए बीज इस्तमाल करें कॉट्स को जोडें लेगो पीसिस को आखिर में लगाए हार्ट में क्या सही नहीं है वो एक काडियोग्राफ की मदद से पता चल जाएगा डॉक्टर ने ब्राण्यो काडियोग्राफ को सेट कर लिया है डॉक्टर मेरी हार्ट बीट तेज हो रही है क्या मैं बिमार हूँ अंदर आओ काउच पर बैठो आप सुनते है हम्म्म हमें तुम्हें देखना होगा चिंता मत करो इससे दर्द नहीं होगा अपनी सांस रोक कर रखो सांस लो, काडियोग्राम तयार है अब इसमें देखते हैं वैसे परिशानी की बात नहीं है थोड़ा स्ट्रेस है कि जादा चलो और मेडिटेट करो शुक्रिया डॉक्टर आपने सच में मेरे मन का भुच मैं सबस्थ रहो चीजों को तयार कर ले कैप में ट्यूब को जोड़े बॉटल को कवर करे नेक पर नोसल डाले शाइनी बटन्स को औरडर में लगाए बदलते नोसल वाला इरिगेटर ओरल हाईजीन का बड़िया असिस्टेंट है माटीशा और गॉमेज रेस्टरांट पर डेट पर गए है कारा मिया तुम बहुत खूपसूरत हो वैसे ही जैसे हम पहली बार मिले थे तुम अपनी तारीफों से मुझे पागल कर दोगे माई लव डान्स के लिए शुक्रिया यहां बैठो सबसे बड़िया डिनर खा कर देखे यमी खाना खत्म हुआ अब घर जाने का समय है ओ डियर मुझे पहले खुद को साफ करना है मैं हमेशा सोने से पहले अपने दान साफ करती हूँ इस ब्रान यू इरिगेटर से अच्छे से सफाई होती है उपस, बहुत सारा खाना वाउ, कितना काम का डिवाइस है गोमेश अपनी वाइफ के लिए इंतजार नहीं कर पा रहा हानी, तुम्हें अभी भी ये स्थमाल करना चाहिए ओ, तुम सो गए हो मैं तुम्हारे सपनों में तंग नहीं करूँगी प्लास्टिक काम आएगा रॉट का एक हिसा काट ले सेट को एक जिप लॉग बैग में पैक करे अब बलड कलेक्शन के लाब में जा सकती है ओस्पिटल में पेशेंस की लाइन लग गई है श्रेक अगली बारी तुम्हारी है ओ नहीं, नहीं, मैं अभी तैयार नहीं हूँ चल चले, मुझे लगता है कि agora मेरे जाने का वक्त हो गया है डरो मत जल्दी करो मुझे इंजेक्शन से डर लगता है अगली बारी मेरी है जुल्दी करो, हमें इंतिजार मत करवाओ बैठ जाओ, ज्यादा वक्त नहीं लगेगा ओ, मुझे डर लग रहा है बस देखना मत और हो गया, अब तुम जा सकते हो इसमें बिल्कुल दर नहीं हुआ ये रही, एक बहुती बहादूर पेशेंट के लिए थोड़ी सी कैंडी चलो एक सोफा बनाते हैं कपड़े को सीधा करें इसे सिल ले ज़रा इन सबी ट्यूब्स को देखे अराम दाएक आमरेस्ट लगाए टेप को कपड़े के एक टुकरे सिल पेटे कुछ है ट्रेस्ट काट ले सच्चे प्यार को कोई नहीं रोख सकता एलसा और जेक स्लेडिंग करने आए हैं लेकिन बरफिले तोफान में एक पेट बिलकुल दिखाई नहीं दिया और ओ नहीं, स्लेट पेट से टकरा गई है कपल हॉस्पिटल में पहाँच गया कम से कम हमने बहुत मज़े किये तुम्हें कैसा लग रहा है चलो ब्लड प्रेशर चेक करते हैं सब कुछ बहुत बढ़िया है घर जाने के लिए तैयार हो जाओ और तुम कैसे हो? इतना अच्छा नहीं है अब तुम ठीक नहीं हुए हो डार्लिंग, हमें क्या करना चाहिए? शायद इसे घर ले जाना सही रहेगा मार्क करना, हमें इसे एड्मिट करना होगा जल्दी ठीक हो जाओ, हनी मैं कुछ सोचती हूँ चाक को अकेले ही कमरे में रहना होगा एलसा अपने थ्रोन पर बैठी है लालीलू, मुझे क्लीनिक में नौक रिदल लाने में मेरी मदद करो सबसे पहले उसे स्क्रब्स की जरूर रथ होगी वाँ, कितनी बढ़िया पैंट्स है चलो एक चमकदा टर्टल लेक सिलते है एक नीला रोप पहनाए रेड क्रॉस सबसे जरूरी चीज है हमेशा अपने साथ एक नया स्थेतोस्कोप रखे एलसा अपनी मेडिकल प्राक्टिस के पहले दिन के लिए तैयार है मदद करो, मुझे जल्दी से डॉक्टर बनना है मुझे उसे बचा नहीं होगा तो मैं बहुत ज़्यादा पढ़ना होगा मैं उसके लिए कुछ भी करूँगी तो फिर किताबे लो ये थेरी है लेकिन इसमें बहुत सारे एक्स्पेरिमेंस भी होंगे एलसा मेडिसिन के बारे में पढ़ रही है मैं एक दरावनी जानबर हूँ मुझे यकीन नहीं हो रहा कि वो ग्राजुएक कैसे हो गई मैंने बाजी मार ली ये ही मैं असली डॉक्टर की तरा एक सूट में हूँ अब तो मैं ग्राजुएट हो शुक्रिया अब मैं जाग को बचाऊंगी मैं आलाव हूँ शायद मुझे भी डॉक्टर बनना चाहिए नहीं मैं इस तरह के एक और स्टूडेंट से नहीं निपट सकती अब जबकि वो एक डॉक्टर है एलसा जाग के लिए एक जादूई पिल बना सकती है मैं एक जादूई पिल कैसे बना सकती हूँ मेरे पास बहुत सारी चीज़े है लेकिन मुझे इने मिलाने का तरीका नहीं पता इतनी सारी चीज़े चलो एक लाब बनाते है बॉल को लगाए पॉप ट्यूब को कनेक्ट करे चुड़े हूए कंटेनर से फ्लूइड निकलेगा में प्लास में सॉल्यूशिन भरे हर एक स्टेज पर लेकिड में नहीं चीज़े मिल रही है एलसा काम पर लग गई है उसे बहुत कुछ सोचना होगा मैं उमीद करती हूँ कि ये सही काम करेगा चलो भी ये आखरी कनेक्शन है मैं एक सैंपल लूँगी और माइक्रोस्कोप के नीचे इसकी जाच करूँगी इसे और भेटर बनाना होगा ये असान नहीं है अखिर में उसने कर दिखाया वाँ! मेरी हीलिंग पिल अब मैं जाग को बचा लूँगी टारलिंग उठो मैंने तुम्हारी मदद करने के लिए बहुत वक्त लगाया और बहुत कोशिश भी की है क्या? एलसा, चलो भी जादूई पिल खाओ तुम्हें लगता है कि ये मदद करेगी? हो, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है तुमने मुझे ठीक कर दिया ये करना फाइदे मन रहा हम प्यार के लिए ये सब कर सकते है चलो एक बेबी डॉल बनाते है चीजों को मिलाए चलो मोल्ड को भरते है हमें एक प्यारा बेबी मिल गया है पूरे बॉड़ी को हिलाया जा सकता है बाल चिपकाए हलका कप राले कर पैंटी से ले उन्हें लेस वाले बॉर्डर से सजाए एलसा की बहन रिसेप्शन पर आई है हनी क्या तुम मेरी बेबी को चेक कर सकती हो बेशक तुमारे अंदर एक छोटी सी जान है और मैं एक आंट बनने वाली हूँ चलो बेली को महसूस करें चलो अब उसे सुनते हैं बेबी लात मार रहा है अब इसे ही बहार आने की भीट मांग रहा है आह मुझे क्या करना चाहिए मैं दयार नहीं हूँ सब ठीक हो जाएगा डॉक्टर्स की टीम ने बेबी को सही से डिलिवर कर दिया है आपकी एक हेल्दी बेबी गर्ल हुई है ओ मेरी बेटी एलसा मदद करने के लिए शुक्रिया बुबार रखो आना और बेबी हमें क्या चुनना चाहिए अब रगड़ा गूल कपड़े पर एक गांट बना ले लाइट क्ले से छोटा ओलफ बनाए ओखी बनाए कंप्रेस को आईस क्यूब से भरे ओलफ कंप्रेस इससे चोट से निपटना आसान हो जाता है एंटोनियो अपार्टमेंट में इधर उधर दोड रहा है इस लड़के को वार गेम्स पसंद है जब एजेंट एंटोनियो ड्यूटी पर होता है तो कोई भी आस बस नहीं भटक सकता मैंने टेबल पर ध्यान कैसे नहीं दिया मेरी मदद करो मुझे जल्द से जल्द एक डॉक्टर की ज़रूरत है मेरे साथ ये क्या हो गया हलो क्या आपने फोन किया था मुझे चोट दिखाई दे रही है एक ठंडा कंप्रेस मदद करेगा मेरा ही लिंग ओल आफ ओ वाँ मेरा पैर बिल्कुल नहीं जैसा हो गया मैं अभी गई भी नहीं और तुमने खुट को फिर से चोट पहुचा ली ओ ये पेशन भी ना एक प्लास्टिक कंटेलर ले लेबल को चुपकाए हमें एक अरामदाएक हैंडल मिल गया है होट यू की एक गंडी को बर्व के धेर में बदल दे इससे बॉक्स को भरे प्ले से एक दिल की शेप बनाए एक विसल बनाए इसे क्लियर नेल पॉलिश से कवर करे डॉक्टर्स नए पेशन का इंतजार कर रही है अंदर आ जाओ हलो, जब तक मेरी फ्यान से में जान नहीं आती तब तक हम शादी नहीं कर सकते उसे एक दिल की शरूरत है चलो पहले उसे चेक करे सुनो, तुम सही कह रहे हो दिल नहीं धड़क रहा मेरा यहां इंतजार करो एमिली को हार्ट ट्रांस्प्लांट से जिन्दा किया जा सकता है हनी, प्लीज मान जाओ क्या तो में लगता है कि ये सही रहेगा बेशक, हमारे पास बस एक ही रास्ता है डॉक्टर्स काम पर लग गई है बाडी रिलाक्स हो रही है और तुम सो रही हो बाई बाई सर्जरी बहुत मुश्किल है ये काम कर गया उठो, सब कुछ ठीक हो गया ये कितना नोखा है मैं फिर से एनर्जी से भर गई हूँ डार्लिंग, तुम जिन्दा होकर और भी संदर लग रही हो अब हम शादी कर सकते हैं ओल अफ, तुम कितने अजीब हो तो तुमारी ट्विक कहा है चलो, उसे और प्रोथेसस देते है जॉइंट को जोडे हाथ लगाए इसमें तारों को कनेक्ट करे रोबो शोल्डर के नीचे सीम को छिपा दे बायो मकेनिक हाथ पुराने वाले से भी अच्छा है ओल अफ, डॉक्टर के पास आया है एलसा, मैंने अपना हाथ खो दिया बेचारे, ये कैसे हो सकता है? मैं टेहनियों में अटक गया और मुझे अपनी ही तेहन ही नहीं मिली ओ, चलो तुम्हारे लिए प्रोथेस्स लाते है ये लगा कर देखो नहीं, ये तो लकड़ी है बहुत सकत है और ये कुछ जादे ही इंसानों वाला है उदास मत हो, चलो कुछ नया ओर्डर करते है कूरियर ने मुझे इसे आपको देने के लिए कहा है बढ़िया, शुक्रिया खेर, मेरे दोस्ट इसे ट्राइ करके देखो वा, क्या बात है अब मैं एक बढ़िया साइबॉर्ग की तरह हूँ पहले से कहीं ताकित वर शुक्रिया, एलसा अपना ध्यान रखना, रोबोर्ट स्नो मैन चलो वेक इनहिलर बनाते है श्रॉ के एक हिस्से को लेगो से जोड़े श्रॉ का एक टुकड़ा चिपकाए तार वाइरिंग के डिब्बे में पड़ी हुई थी इनहिलेशन मास्ट अपनी जगा पर लग चुका है जैसे ही आप एक बटन दबाएंगे गर्ण स्टी मास्ट में घुस जाएगी बच्चा ठीक होने के प्रसीजर से गुजर रहा है गहरी सास लो और सास छोड़ो एलसा मेरी मदद करो मैं का इसी कल जितना ठंडा हो गया हूँ मैं अपनी नाक से सास नहीं ले पा रहा हम तो में ठीक कर देंगे सोफे पर लेट जाओ मास्ट से सास लेने की कोशिश करो वाँ ये बहुत असान हो गया है बहुत बढ़िया मैं जाज का रिकॉर्ड रख लेती हूँ एलसा बिजी है कोई भी ध्यान नहीं देगा चोटी से काम की चीज ही तुम मेरा डिवाइस कहां ले जा रहे हो खेर घर में सब काम आ जाता है ओ या अलव भी ना अपने फोम बेपर कोई छोटा करे डिस्पले लगाए प्यार एकान है इससे ब्लड प्रेशर चेक करना बहुत असान है हेलो अब लंच करने का समय है सबको मेरा सूप पसंद आएगा मॉम नहीं देख रही है अब शरारत करने का समय है हे ये शोर कैसा है ओ नहीं यहां क्या हुआ है हानी तुम्हें कैसा लग रहा है चलो तुम्हारा ब्लड प्रेशर चेक करते हैं ठीक लग रहा है अपनी माम को गोसामत दिलाना बच्चो ये कैमोमिल टी पी लो मैं सफाई कर लूँगा मैंने सब के लिए पिज़ा ओडर किया था ये सबसे अच्छा है फोम पेपर से धर्ममीटर काटें बड़ी है डिस्पले है पावर बटन्स लगाएं अब टेंप्रेचर मेजर करने में कोई परिशानी नहीं होगी एलसा बुक पढ़ने के लिए बैठी फ्यूग ये गर्म है मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं पिगल रही हूँ मेरा सिर भूम रहा है एलसा क्या तुम ठीक हो चलो विंट डॉक्टर हमें डॉक्टर की जरूरत है मेरी दोस्ट बिमार है क्या हुआ उसका टेंप्रेचर मेजर करें कुछ मिनट के लिए थर्मामीटर को पकड़ें क्या हो गया उससे बहुत तेज बुखार हो रहा है उसका टेंप्रेचर बहुत ज़ादा हाई है मुझे पता है कि क्या करना है आइस क्रीम से सब ठीक हो जाएगा मुझे अब ठीक लग रहा है ब्लैक टेप को इस्तिमाल करें मास्क की शेप काटें चिशायर कैट की स्माईल डिजाइनर मास्क सिर्फ प्रोटेक्शन के लिए नहीं होता लेकिन एक स्टाइलिश एक्सेसरी भी होती है सबसे सुन्दर मास्क चुनने में मेरी मदद करें चलो देखें हमार पस क्या है फागी मास्क कैसा रहेगा आपको क्या लगता है ये तुम पर अच्छा नहीं लगेगा ये बहुत आम है एक मिनट रुको मैं अभी वापिस आई चिशायर कैट्वली लिमिटेड कलेक्शन मुझे ये स्माईल अच्छी लगी हमारी हालोवीन पाटी शुरू हो रही है मैं तुम्हारे साथ हूँ वाव ये अच्छा मास्क है ये हमारे ड्रेस कोट के साथ बढ़िया लगेगा दोस्स मार्शमेलो रोस्ट कर रहे है ये बॉक्स फलफी पॉम पॉम से भरा हुआ है वाव बहुत फलफी है टॉप स्टैंड लगाए पाइप्स लगाए ड्रॉपर पर पिंक पेंट करें इसे हाट से सजाए बीड्स, बटन्स अब हमारे टेबल पर वील्स है इस लफ पोशन से कोई भी पेशन खीक हो सकता है पाइप्स को जोड़े चलो लाली लोग के साथ हेल्दी बने मेनी को हॉस्पिटल जाना होगा नर्स, इसकी फाइल लाओ प्लीज ये लो, ये बिकार लग रही है उन्होंने बोला है कि मेरी वाइफ यहाँ है मेरे पास तुम्हारे लिए बुरी ख़बर है सर, अगर आप उसके डोनर बनना चाहते हैं तो आप बन सकते हैं मिकी अपने प्यार को बचाने के लिए कुछ भी करने के लिए तयार है तुम्हारा आईवी तयार है तुम्हें उसे प्यार से भरना है ओ, मैं कहा हूँ तुम जल्दी ही हॉस्पिटल से बहार जाने वाली हो स्टेटोस्कोप का फ्रेम बनाए ओ, पुरानी हेटपोन्स तार ले, इसे जोडे स्टेटोस्कोप लगाए उसके हेटपर मटालिक पेंट करें इन हाफ वीट से बड़िया इयर कुशिंस बनाए अगर आपकी तबित खराब लग रही है तो डॉक्टर के पास जाए लेडी बग खीट नहीं है मुझे एक सरे दिखाओ, प्लीज चलो देखें, सब कुछ समझा रहा है इन जगा पर ध्यान देना होगा मुझे तुमारे लंग्स को सुनना होगा सास लो ये अजीब आवाज है, जोर से खासी करो ये लो, ये मेरी लंग्स को परिशान कर रहा था फ्रेम बनाने के लिए तार को मोड़े अच्छे ग्लासस है प्रिंटेट स्केल लगाए सर्कल्स बनाए फ्रेम पर लगाए आई एक्जाम गेम की तरह है आफ्टोमलोजिस्ट से मत दरो हेलो, ओ, तुम कहां हो मिस, तुम ठीको, तो मैं अपनी आइसाइड चेक करानी होगी एक आँको कवर करो बताओ मैं कौन सा लेटर दिखा रही हूँ मुझे दिखाई नहीं दे रहा तब कुछ धुनला है ये बुरा है ना इन स्पेशल ग्लास को ट्राइ करो मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा एक लाच हटाओ ऐसे ही ग्लास के साथ भी करें अब कैसा दिख रहा है? वाउ, सारे साइन समझा रहे हैं बहुत बड़िया ग्लासेस पहल लो अब रपंजल के बाल नहीं आड़िंगे बेट वाइब को स्ट्रिप्स में काटे रोल्स बनाए जार को प्लास्टर से भरे इसे गिरने से बचाने के लिए इसके ओपर धक्कल लगाए वोडन स्टिक्स काटे ये क्रचिस है सिक्योरिटी के लिए कुछ वेबिंग स्टिक को ट्वाइन से लपेटे टिप्स लगाए ग्लिटरी स्नोफलेक से सजाए पहले की बोरिंग मेडिसिन हर पेशन्ट अपने पसंद का डिजाइन चुन सकता है शू स्केज की तरह स्लाइड कर रहे है एलसा क्या तुम यहां हो विचारी मैं तुम्हारी मदद करूँगा इवल आईज हेलो अम्बुलेंस रिंग पर आओ कार तेज चल रही है चिंता मत करो हम एलसा को ठीक कर देंगे मेरा क्या होगा हे रुको हास्पिटल ने डाइगनॉसिस देख लिया उसको फ्रैक्चर है हमें इसे कास्ट पर लेटाना होगा मैं स्केटिंग करने वापिस नहीं आऊंगी डॉक्टर मेरी कैरेट तूट गई है ओलाफ ये कैसे हुआ तुम्हें कास्ट पहनना होगा डिजाइनर क्रचिस तुम्हारे काम आएंगे इन्हें ट्राइ करो ठीक है कुछ हपते बाद वापिस आना हम ओलाफ का ध्यान रख लेंगे शक्रिया डॉक्टर किंडर जॉय की पैकेजिंग हमारे काम आएगी आबरा कडाबरा हमें ग्लिटर पसंद है इसमें सॉफ्ट स्पंज डाले कोनों को पाइप क्लीनर से सजाए लिट पर स्केल्स बनाए ये रहा स्टैन कानों को सजाए हर बाउल में इंडिकेटर्स वाले डिस्प्ले है माउस के स्टाइल वाले स्केल्स हमारी फैमली खुश होगी मैं हरान हूँ कि ये इतने बड़े कैसे हो गए ये बहुत प्यारे है चलो इनका वेट देखें डरो मत बच्चो बिल्कुल भी दर्ड नहीं होगा चलो देखते हैं यहां सब ठीक है अब तुम्हारी बारी मुझे लगता है मशीन में कुछ गड़बड है मुझे लगता है बेवी ब्लांकेट में कुछ भूल गई मेरे स्नाक्स ठीक है खुद खालो मेरे पास बहुत सारे हॉट डॉग्स है हेरिंग एड बनाए बाइरिंग लगाए स्टब लगाए यह हेरिंग एड सारे एर शेप्स और साइस के लिए बढ़िया है हापी मी लॉडर करने का आइडिया अच्छा था क्या तुम्हें बर्गर और फ्राइस चाहिए हाँ वेदर बहुत बढ़िया है क्या तुम मजाब कर रहे हो ये ड्रेस तुम्हारे ओपर अच्छी लग रही है मिकी क्या तुम सुन सकते हो क्या बहुत हुआ अब हास्पिटल जाने का समय है क्या तुम्हें पिज़ा चाहिए चलो चले डॉक्टर मेरा बॉइफर्ण भेरा हो रहा है मैं बिल्कुल बुरा नहीं हूँ ये काफी सीरियस है हेरिंग एड काम आएगा बहुत बढ़िया ये ट्राइ करो तुम कैसे हो? हनी, क्या तुम ठीक हो? हाँ बहुत बढ़िया अपना ध्यान रखना प्लास्टिक पैकेजिंग हमारे काम आएगी डीपनिंग्स बनाए अपने आपको मजबूत रखने के लिए हर रोज एक पिल खाना बॉक्स में मेडिसन डालो लेडी बग के लिए खास विटामिन्स ओ, मेरी नीन पूरी नहीं हुई एक्सेसाइस करके नीन खुल जाती है ये काम नहीं आया ये बेट्स ओ, नहीं, मैं बहुत कमजोर हूँ लेडी बग एक खास रेमेडी है ये लो टिक की मुझे गलत सला नहीं देगी मैं फिर से पहले की तरह बिल्कुल ठीक हो गई हूँ लेट्स गो